गुड इवनिंग एवरीवन, मैं आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ the bigger picture Adda247 पर। आज हम काफी दिनों बाद मिल रहे हैं, मैं बड़ी एक्साइटेड हूँ आप सभी से मिलने के लिए। हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी लोग, कैसे हैं और कैसी चल रही है आपकी preparation? वेरी गुड इवनिंग जितने भी लोग अभी मुझे ज्वाइन कर रहे हैं सभी का बहुत बहुत स्वागत है। और मैं तो बड़ी एक्साइटेड हूँ आज के, स्पेशली आज के लेक्चर के लिए। तो जितने भी स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने अभी तक ज्वाइन नहीं किया है वो फटाफट ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि आज का सेशन बड़ा ही स्पेशल रहने वाला है। और वैसे भी हम काफ़ी दिनों बाद मिल रहे हैं तो वैसे ही ये स्पेशल है क्योंकि काफ़ी टाइम हो गया है हमें मिले हुए। बाकी आ, हम जो है कंटेंट के पर्सपेक्टिव से भी आज काफ़ी स्पेशल रहने वाला है, काफ़ी कुछ चीज़ें आज हम जानेंगे। Very good evening Chhaya ji, Riya ji, Rakesh, Deepanshu और रिया और जितने भी दिशा जी और जितने भी स्टूडेंट्स अभी आए हैं सभी का बहुत बहुत स्वागत है। कैसे आप सभी लोग? I hope आप सभी हेल्दी हैं, आपकी जो पढ़ाई है, आपकी preparation है वो अच्छी चल रही है। तो आज का सेशन शुरू करें हम फटाफट। एक बारी जितने भी स्टूडेंट्स हैं एक बारी ज्वाइन कर लीजिए, और जितने भी ज्वाइन कर चुके हैं वो एक बारी सेशन को फटाफट शेयर कर दीजिए। ग्रुप में भी कोई डाल दो कि सेशन शुरू हो चुका है, ताकि सब लोग जो है ज्वाइन कर ले एक बारी जल्दी से क्लास को, है ना, किसी का कुछ मिस नहीं होना चाहिए। तो जितने भी यहाँ पर हैं वो शेयर कर दीजिए, बाकी उसके बाद हम सेशन शुरू करते हैं। जो आज यहाँ पर नए स्टूडेंट्स हैं जी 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 फटाफट फटाफट आ जाइए सारे जी। Okay okay, good evening, good evening Chetak ji, good evening, good evening. और भी जितने सारे स्टूडेंट्स हैं यहाँ पर, तो हाँ जी <clears throat> जो भी यहाँ पर नए स्टूडेंट्स हैं मैं उन सबको बता दूं कि हम यहाँ पर सबसे पहले मैप बेस्ड क्वेश्चंस देखते हैं, क्योंकि मैपिंग जो है वो current affairs को याद रखने में सबसे ज़्यादा हेल्पफुल होती है। ठीक है, अगर हम मैपिंग के थ्रू current affairs याद करने की कोशिश करते हैं तो हम जो है ज़्यादा टाइम तक रिटेन कर पाते हैं, राइट। और आ, हाँ आ, एक बारी मैं ये पैटर्न इंट्रोड्यूस कर दूं, उसके बाद एक खुशखबरी भी है जो मैं आप सबसे शेयर करना चाहती हूँ, वो एक बारी पैटर्न के बाद करेंगे, ठीक है। तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स हम करेंगे उसके बाद, ताकि आपको ये पता चल जाए कि किस तरीके से सवाल पूछे गए हैं पहले, और उसी हिसाब से आप अपनी आगे की तैयारी कर सकें, राइट। करंट क्वेश्चंस हम देखेंगे, टॉपिक ऑफ द डे हम लेते हैं, उसके बाद स्कीम ऑफ द डे हम लेते हैं, पीआईबी की जितनी भी न्यूज़ है वो सारी चीज़ें हम कवर करते हैं। जो खुशखबरी की बात मैं कर रही थी वो ये है, 27 जनवरी यानी परसों, जैसे मैंने वो छः महीने का करंट अफेयर लिया था ना एक ही वीडियो में, ऐसे मैं एक और वीडियो प्लान कर रही हूँ, बट वो होगा जितनी भी गवर्नमेंट स्कीम्स हैं। I am sure सारे स्टूडेंट्स को इस चीज़ का बहुत ही ज़्यादा इंतज़ार होगा कि कहीं से हमें जो है current affairs की सारी जो स्कीम्स हैं पिछली एक साल की वो मिल जाए और हम वहाँ से एक बारी में सारी स्कीम जो है अपनी प्रिपेयर कर ले। तो आपकी प्रॉब्लम का समाधान मैं लेकर आ रही हूँ 27 जनवरी को, यानी कल तो है हमारा रिपब्लिक डे, परसों हम जो है हम वो करेंगे।
और उसके टाइमिंग्स वगैरह कहाँ पर आएगा, टाइमिंग्स वगैरह सब मैं टेलीग्राम पे आपको इन्फॉर्म कर दूंगी। आपको सिर्फ इतना मेक श्योर करना है कि उसमें जो है आना है और जो भी मैं पढ़ाती हूँ उसको पढ़ना है। पीडीएफ अगेन मैं टेलीग्राम पर शेयर कर दूंगी। जिनको मेरा टेलीग्राम नहीं पता है, मैं इस लेक्चर के एंड में अपना कॉन्टैक्ट यानी टेलीग्राम और इंस्टाग्राम आप कैसे ज्वाइन कर सकते हैं वो भी मैं बता कर जाऊंगी, तो उसके लिए भी कोई टेंशन लेने वाली बात नहीं है। बट या ये सब सब सभी के लिए जो भी आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो 2023 में गवर्नमेंट स्कीम से सवाल बनेगा ही बनेगा। इनफैक्ट कुछ पेपर तो ऐसे हैं जैसे आरबीआई, उसका जो डिस्क्रिप्टिव है, उसका जो एसे लिखना होता है, या फिर ईएसआई का पेपर है, है ना, उसमें तो डायरेक्टली गवर्नमेंट स्कीम से क्वेश्चन आ रहे हैं। गवर्नमेंट स्कीम, आधा पेपर गवर्नमेंट स्कीम का ही भरा हुआ होता है, तो आप समझ सकते हैं ये लेक्चर शायद मुझे ऐसा लगता है कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, तो आप ज़रूर आइएगा। और अगेन जैसे आपने पिछली बार मुझे सपोर्ट करा था उससे ज़्यादा इसको सपोर्ट करिएगा, ठीक है। जैसे हमने पिछली बार छः महीने का करा था, ऐसे ही एक मैराथन गवर्नमेंट स्कीम की भी हो जाए, नहीं? चलिए <clears throat> पर उससे पहले इस सेशन को शेयर करिए। लगता है काफ़ी दिन बाद आई हूँ तो लोगों को ऐसा लग रहा है कि शायद आज भी मैं पता नहीं आऊँगी या नहीं आऊँगी। हालांकि मैंने खुद ग्रुप में जो है एक बार एक ग्रुप में कोई एक स्टूडेंट पिन भी कर दीजिए, मैसेज ग्रुप में पिन कर दो ताकि सब बच्चों के पास वो मैसेज पहुंच जाए। पिन कर दीजिए फटाफट। ओके, ये सेंसर मुझे डिटेक्ट नहीं कर पा रहा है <laughs> जैसे आप लोग नहीं आ रहे हो वैसे सेंसर को भी लग रहा है कि शायद मैं नहीं हूँ, बट मैं हूँ यहाँ पर। तो शुरू करते हैं आज के पहले सवाल के साथ। अगेन बड़ा ही इंटरेस्टिंग सवाल है, हाल फिलहाल में बड़ी ही अंडमान और निकोबार बड़ा ही चर्चा में है क्योंकि वहाँ के बहुत सारे द्वीपों को नाम दे दिया गया है, तो उसी से रिलेटेड हमारा आज का पहला सवाल है। जैसे ही आता है सवाल आप सभी को आंसर देना है। आपका ये है फर्स्ट क्वेश्चन, कौन सा जो है सवाल कोरल रीफ से रिलेटेड है? कोरल रीफ से रिलेटेड कौन सा जो यहाँ पर है स्टेटमेंट, या फिर कोरल रीफ जो है आपको मुझे बताना है कि कहाँ कहाँ पर मिलते हैं, ठीक है। चलिए फटाफट बता दीजिए कौन सा है यहाँ पर, पिन कर दीजिए जितने भी यहाँ पर स्टूडेंट है। एक बारी टेलीग्राम ग्रुप में ना मैसेज पिन कर दो कि मैम की क्लास शुरू हो चुकी है, ताकि सारे स्टूडेंट्स ज्वाइन कर ले। आज मुझे पता है स्ट्रेंथ कम रहने वाली है क्योंकि आप थोड़ा सा रिलैक्स मोड में चले गए हो, आपको फिर से जगाने की जरूरत है, बट मैं जगा दूंगी, उसकी टेंशन नहीं है, बट धीरे धीरे जो है चलिए करिए। हाँ जी, अंडमान एंड निकोबार में कोरल रीफ्स मिलते हैं, गल्फ ऑफ कच्छ में मिलते हैं, गल्फ ऑफ मन्नार में मिलते हैं, सुंदरबंस में मिलते हैं, या फिर इनमें से कोई भी नहीं। जो लोग आ, हिंदी में पढ़ना चाहते हैं, okay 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 Payal ji, hi Payal ji, hello hello hello. हाँ जी Anjali ji, very good, answer दीजिए इसका सभी। भारद्वाज जी आप नए हैं मेरी क्लास में, good evening good evening. Shahid ji okay, Diksha ji जी, चलिए <clears throat> जी वेरी गुड, यहाँ पर ए इसका सही आंसर है। अगर आपको हिंदी में पढ़ना है तो मैंने आपके लिए हिंदी में भी यहाँ पर लिखा है, ये पीडीएफ में आपको डायरेक्टली उस पर दे दूंगी, ठीक है, टेलीग्राम पे दे दूंगी, आप यहाँ से रीड कर लीजिएगा। बिल्कुल आपने सही जवाब दिया है। अगर मैं कोरल रीफ्स की बात करूँ तो कोरल रीफ्स जो है, आ, हाँ जी, कोरल रीफ जो है कहाँ कहाँ मिलते हैं हमारे देश में? हमारे देश में मिलते हैं गल्फ ऑफ कच्छ में, जो कि हमारा गुजरात वाला एरिया है, राइट। लक्षद्वीप में मिलते हैं, गल्फ ऑफ मन्नार जो यहाँ पर इंडिया और श्रीलंका के पास पड़ता है, ठीक है जी, तमिलनाडु के पास। अंडमान और निकोबार में मिलता है, ठीक है जी। सुंदरबंस जो कि यहाँ पर है वेस्ट बंगाल में, वहां पर कोरल रीफ्स नहीं मिलते हैं, वहां पर मिलते हैं मैंग्रोव्स, ठीक है। तो ये वाला ये वाला गलत हो जाता है, सुंदरबंस गलत हो जाता है, बाकी सारी जगहों पर मिलते हैं। अब अंडमान एंड निकोबार क्यों न्यूज में था? अंडमान एंड निकोबार से मैंने सवाल क्यों लिया है ये आपको जानने की जरूरत है यहाँ पर। तो ये इकोनॉमिक टाइम्स की न्यूज़ है, वैसे तो बहुत सारे न्यूज़पेपर्स ने और न्यूज़ चैनल्स ने ये न्यूज़ कवर करी है कि 21 जो आइलैंड है, जो द्वीप है अंडमान और निकोबार के, उनका जो है नाम बदल दिया गया है आफ्टर परमवीर चक्र अवार्डीज, ठीक है जी, परमवीर चक्र के जो अवार्डीज थे उनके नाम पर ये 21 द्वीपों का नाम अब रख दिया गया है। अगर आपको नाम जानना है, मैंने आपको लिस्ट प्रोवाइड करी है, आपको कुछ नहीं करना, सिर्फ वो लिस्ट को एक बारी रीड करना है। अगर आपको लोकेशन देखनी है तो मैं आपको लोकेशन भी दिखा देती हूँ फटाफट, है ना, क्योंकि अगेन लोकेशन से जब हम पढ़ते हैं तो ये अंडमान एंड निकोबार का जो है वो है, ठीक है जी। यहाँ पर आप अंडमान निको या अंडमान सी देख सकते हैं, ऊपर अंडमान है, नीचे निकोबार है, तो ये सारे आप जो है नाम देख सकते हैं जिन जिन का नाम चेंज हुआ है। अगर आपको अच्छे से देखना है तो आप यहाँ पर देख सकते हैं, ठीक है। मैंने सारी जो है ये लिस्ट आपको प्रोवाइड कर दी है, आपको कुछ नहीं करना है, सिर्फ एक बार इसको रीड करना है, बहुत ज्यादा इसमें समझने का है नहीं, ठीक है जी। आप ये सारे एक बार ही रीड कर लीजिएगा, <clears throat> राइट। अंडमान एंड निकोबार का मैंने एक बार और इससे पहले भी आपको जो है टेन डिग्री चैनल जो अंडमान और निकोबार को सेपरेट करता है ना, अलग अलग करता है, उसके बारे में बताया था। तब मैंने अंडमान निकोबार को बहुत अच्छे से आपको आ, वो करके दिखाया था, समझाया था मैप के थ्रू, है ना, अगर आपको याद हो। चलिए मैं देख रही हूँ धीरे धीरे स्टूडेंट जो है वो ज्वाइन हो रहे हैं, धीरे धीरे लोगों को पता चल रहा है कि मैं वापस आ चुकी हूँ। तो बस यही रिक्वेस्ट है कि जितने लोग अभी यहाँ पर हैं वो एक बार सेशन को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिए, ताकि सब तक ये है, सब तक जो है ये पहुंच जाए कि क्लास ऑलरेडी शुरू हो चुकी है। काफी ज्यादा ब्रेक हो गया, अब हम कोई ब्रेक नहीं लेंगे, है ना। चलिए, और गवर्नमेंट स्कीम वाला मैं टेलीग्राम पे, टेलीग्राम रोज चेक करा करिए, ठीक है। कुछ ना कुछ अब मैं इनिशिएटिव, कुछ ना कुछ चीजें हम करते रहेंगे और मैं सब कुछ टेलीग्राम पे जरूर डालूंगी, राइट। हाँ जी, ten degree channel, very good. चलिए अगला सवाल देखते हैं, यूकाटन स्ट्रेट, ये भी प्रीवियस ईयर का एक सवाल है। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में ये पूछा जा चुका है, यूकाटन स्ट्रेट जो है वो कौन सी दो कंट्रीज को ज्वाइन करता है, कौन से दो देशों को ये स्ट्रेट ज्वाइन करता है। स्ट्रेट के बारे में सीधा सीधा सवाल आपसे पूछ लिया जाता है।
और अगेन ये इजी क्वेश्चन होते हैं, यहाँ पर कोई कॉन्सेप्ट नहीं लगाने होते हैं। तो जहाँ पर हमारे कॉन्सेप्ट लगते हैं थोड़ा मुश्किल हो जाता है, थोड़े डिफिकल्ट लगते हैं वो सवाल, बट ये बड़े लो हैंगिंग फ्रूट्स होते हैं। लो हैंगिंग फ्रूट्स मतलब जिनको हम इजीली अटेम्प्ट कर सकते हैं जिन सवालों को। तो यहाँ पर तो हमारे मार्क्स बिल्कुल भी नहीं मिस होने चाहिए। यूकाटन स्ट्रेट सभी अटेम्प्ट करेंगे और मैं आपका, आपके आंसर का इंतजार कर रही हूँ, बताइए। <clears throat> ओके बेनिशा जी, बेनिशा ने आंसर दिया है। बाकी और बताइए। अश-, अश्विनी ग्रेट, अश्विनी शिंदे, शिंदे बहुत बढ़िया। और बाकी स्टूडेंट्स सभी, सभी से आंसर चाहिए मुझे। लाइव का सबसे अच्छा फायदा यही होता है कि हम, अ, जो है हम साथ के साथ आप मुझे आंसर दे। अल्पेश, अल्पेश नाम मैं पहली बार पढ़ रही हूँ, बहुत अच्छा नाम है आपका और आप शायद पहली बार मेरी क्लास में आए हैं। Well, I welcome you to my class. Okay Anjali ji, Priyansh, uh, Payal, Shahid, Chetak, good. Mexico या फिर इसको हम महीको भी बोलते हैं, ठीक है। मेक्सिको और क्यूबा को ये ज्वाइन करता है। जिनको नहीं पता ये दोनों कंट्रीज कहाँ पर हैं, हाँ जी हाँ जी बिल्कुल आपने सही दिया है जवाब। तो मैं आपको पे-, सबसे पहले मैं आपको वर्ल्ड मैप में दिखाती हूँ, उसके बाद मैं आपको जूम आउट करके दिखाऊंगी। तो अगर मैं मेक्सिको और क्यूबा की बात करूँ तो उसके लिए आपको अमेरिका की साइड जाना पड़ेगा। अगर आप साउथ अमेरिका और ये मेक्सिको, यहाँ पर ये वाला रीजन जो देखते हैं, ये वाला है मेक्सिको, यहाँ पर है क्यूबा, ठीक है। ये जो दो मैंने सर्कल बनाए हैं, इन दोनों को, मतलब इन दोनों को ज्वाइन करने वाला जो स्ट्रेट है, मतलब यहाँ पर आपका यूकाटन स्ट्रेट पड़ता है। इसी को मैं जूम इन करके अभी दिखाने वाली हूँ। हाँ जी, जूम इन करके देखते हैं तो ये यूकाटन चैनल जो आपको दिख रहा है, आप देख सकते हैं ये एक चैनल है जो कि मैक्सिको और क्यूबा को जो है ज्वाइन करता है, राइट। तो समझ आ गया आपको, ये क्यूबा है, ये मैक्सिको है, ठीक है। इन दोनों को ज्वाइन करता है ये चैनल। विजिबल है, विजिबल है, विजिबल है दीपांशु जी, विजिबल है, ऐसा नहीं है कि विजिबल नहीं है, बिल्कुल विजिबल है। चलिए अगला सवाल, और वर्ल्ड मैप प्लीज देखा करिए, वर्ल्ड मैप प्लीज देखा करिए, और ना मुझे ये वाली कमेंट मत करा करो कि मैम मैप मत लाए, क्योंकि बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट्स हैं जो मुझे ये बोलते हैं कि मैप मत इंक्लूड करो, हमारे एग्जाम में तो पूछा नहीं जाता है मैप से। प्लीज इस बात को समझिए कि सिर्फ हमें अपनी सोच और अपनी जो पढ़ाई का दायरा है सिर्फ इतना ही नहीं रखना है कि हमारा सिर्फ एग्जाम क्लियर होना चाहिए जी, उससे ज़्यादा हमें कुछ भी नहीं पता होना चाहिए। ऐसे पढ़ाई मत किया करो, थोड़ा सा इस तरीके से पढ़ा करो कि हमारे एग्जाम में तो ये आएगा ही, एग्जाम ओरिएंटेड तो हमें पढ़ना ही है, बाकी हमें सब कुछ पता होना चाहिए। अब हम लोगों का तो ऐसा मतलब इतना ब्रिलियंट माइंड है कि हम जितनी नॉलेज गेन कर सकते हैं उतना शायद कोई भी नहीं कर सकता। तो क्यों ना हम इसको ज़्यादा से ज़्यादा यूटिलाइज करें, क्यों ना हम ज़्यादा से ज़्यादा इन्फॉर्मेशन गैदर करें, क्यों ना ज़्यादा से ज़्यादा हमें सब कुछ पता हो। तो क्यों हम अपना, अपने आप को इतना नैरो डाउन करके रखें कि सिर्फ जो एग्जाम में दस चीज़ें पूछी गई हैं सिर्फ वही पढ़ेंगे, उस, उससे ज़्यादा ज़िंदगी में कुछ करना ही नहीं। सब कुछ जानो, सब कुछ पढ़ो, एग्जाम ओरिएंटेड रखो, बट उसके अलावा भी इसको इतना रखो कि हमें सब कुछ पता होना चाहिए। इस धरती पे जो भी एग्जिस्ट करता है वो हमें पता होना चाहिए, है ना।
चलिए आगे बढ़ते हैं। What is the theme of World Economic Forum 2023 का? ये अभी सबमिट हुआ है वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम 2023 का, इसकी मुझे थीम बता दीजिए। वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम एक और एंगल से बड़ा इंपॉर्टेंट है, इसकी, इसकी जो है रिपोर्ट्स आपसे पूछ ली जाती हैं। और अगर आपको याद हो तो पिछले जब मैं शायद 18-19 को ही शायद किसी एक डेट में मैंने वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की जितनी भी रिपोर्ट्स हैं उसकी लिस्ट मैंने द बिगर पिक्चर में आपको प्रोवाइड करवाई थी, तो वो लिस्ट एक बारी आप ज़रूर दोबारा से देख लीजिएगा, आपका रिविजन हो जाएगा और वहां से सवाल बनने की बहुत सारी, बहुत ज़्यादा पॉसिबिलिटी है। या <clears throat> हाँ जी बताइए, इसका जवाब बताइए मुझे, मुझे, अ, थीम जाननी है, फटाफट फटाफट अटेम्प्ट करिए और शेयर भी करते रहिए सेशन को। जी श्वेता जी, अ, Chhaya very good, okay, hmm <clears throat> जी, okay okay, Priyansh, Ravindra, Anjali, Anshika, Chhaya, great good. यहाँ पर जो फर्स्ट है कोऑपरेशन इन फ्रैगमेंटेड वर्ल्ड की किस तरीके से हम एक दूसरे के साथ कोऑपरेट कर सकते हैं बटे हुए देश में भी, फ्रैगमेंटेड वर्ल्ड में भी, ये इसका थीम है। फर्स्ट आपका जो है वो सही आंसर है। यहाँ पर दावोस, यानी दावोस कहाँ पर है? स्विट्जरलैंड में है। ये मीटिंग हुई है, ये समिट हुआ है, तो आपको जगह भी याद रखनी है। 16 जनवरी से 20 जनवरी तक ये पूरा समिट चला है, जिसकी थीम हमने ऑलरेडी जान ली है। जगह का नाम बड़ा इंपॉर्टेंट है, सीधा सीधा एग्जाम में पूछा जा सकता है। दूसरी जो चीज है वो है रिपोर्ट्स। यहां पर मैंने रिपोर्ट्स दोबारा नहीं डाली हैं क्योंकि दो तीन दिन मतलब जो नेक्स्ट जो हमारा जो प्रीवियस लेक्चर्स थे वहीं पर मैंने आपको वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की पूरी लिस्ट प्रोवाइड करी है रिपोर्ट्स की, वो बड़ी इंपॉर्टेंट है, उसको रिवाइज करना ना भूलिएगा, है ना। चलिए, India is making A K two zero three rifles कौन सी कंट्री की सपोर्ट से? तो आत्मनिर्भर भारत का एक और जो है सपना पूरा करने के लिए एक और हमने स्टेप्स उठाए, उठाए हैं, एक और स्टेप उठाया है जहां पर हम जो है ये राइफल्स खुद बनाने की कोशिश कर रहे हैं एक कंट्री की मदद से। वो कौन सा देश है, उसके बाद हम इसके बारे में और जानेंगे। पहले मुझे आप देश का नाम बता दीजिए। <clears throat> ओके ओके, अच्छा, अभी यहाँ पर काफी सारे नए स्टूडेंट्स, अ, जुड़ रहे हैं जी, अच्छा लग रहा है आपको देख के। वेरी गुड इवनिंग, सभी का स्वागत है जो अभी अभी आए हैं। बताइए, इसका आंसर दीजिए। वेरी गुड जी। और जो अभी आए हैं मैं उनको बता दूं कि 27 तारीख को, 27, अ, जनवरी को यानी परसों, मैं सारी जो गवर्नमेंट स्कीम्स हैं एक साल में जो जितनी भी गवर्नमेंट स्कीम्स रही हैं उसका एक सेशन लेने वाली हूं आपका, तो उसको आप, अ, ज्वाइन करना ना भूलिए। अ, नवीन जी आप, अ, ऑफिस आ रहे हैं? सॉरी, ऑफिस, ऑफिस आ रहे हैं मतलब मैं समझी नहीं, आप ऑफिस आ रहे हो थर्टी फर्स्ट को?
Good evening, good evening. Okay Deepika ji, आप नए हो, आए, बहुत बहुत स्वागत है आपका मेरी क्लास में जी। हाँ जी, सो, बिल्कुल रशिया से। Okay okay okay, interview preparation, बिल्कुल बिल्कुल नवीन जी, मैं आपसे जरूर मिलूंगी। आप मेरे को टेलीग्राम पे मैसेज ड्रॉप करिएगा थर्टी फर्स्ट को। थर्टी फर्स्ट को क्या डे है? अच्छा अल्पेश जी, टाइमिंग्स जो है ना, स्कीम्स वाला जो टाइमिंग्स आप पूछ रहे हो, वो मैं आपको ना टेलीग्राम पे एक बारी मैसेज कर दूंगी। टेलीग्राम पे सारे टाइमिंग्स और थंबनेल वगैरह, लिंक सब कुछ मैं अपलोड कर दूंगी, आप चिंता मत करो, आप वहां से एक बारी देख लीजिएगा, है ना। बट अभी मुझे अनाउंस करना था कि मैं लेकर आ रही हूँ, मैंने डिसाइड कर लिया है कि मैं पूरी स्कीम्स लेकर आऊंगी। ऑल्सो 28 तारीख को सिडबी वाले स्टूडेंट्स का एग्जाम भी है, 28 को पेपर है, तो उन स्टूडेंट्स की भी एक बारी हेल्प हो जाएगी, है ना, फटाफट उनका रिवीजन हो जाएगा सारी स्कीम्स का। इसीलिए मैंने 27 रखी है, वरना तो थोड़ा हम लेट रख सकते थे, बट सिडबी का एग्जाम है तो उन बच्चों की भी हेल्प हो जाएगी। बट ये सिर्फ सिडबी वालों के लिए नहीं है, जितने भी आप किसी भी उसका एग्जाम दे रहे हो 2023 में, कोई भी सरकारी पेपर दे रहे हो, सबके लिए इंपॉर्टेंट होने वाला है। रशिया यहाँ पर सही जवाब है, आप यहाँ पर देख सकते हो Indo Russian rifle private limited, ये एक कंपनी है, इसने जो है उत्तर प्रदेश में जो है ये प्रोड्यूस करना शुरू करा है। और आपको ये याद रखना है कि ये जो है हम यहाँ पर, ये जॉइंट वेंचर है, पर यहाँ पर हम आत्मनिर्भर भारत को, जो सेल्फ रिलायंट इंडिया का हमारा सपना है, उसको पूरा करने के लिए हम क्या कर रहे हैं, उसको पूरा करने के लिए, हाँ जी, उसको पूरा करने के लिए हम बेसिकली ये स्टेप हम उठा रहे हैं। रशिया की इसमें हम मदद ले रहे हैं, है ना। ऐसा नहीं है कि रशिया हमें ये बना के देगा या कुछ भी, बट हम रशिया की इसमें मदद ले रहे हैं। बिल्कुल नवीन जी, मैं आपको पूरा पूरा गाइड करूंगी। आप जब ऑफिस में आए तो मेरे को एक बारी मैसेज ड्रॉप करिएगा, मुझे टैग करके एक बारी मैसेज ड्रॉप कर दीजिएगा, हम ऑफिस में जरूर मिलेंगे, है ना। चलिए <clears throat> अब बात करते हैं इटालियन हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट जो है कहां पर सिचुएटेड है। हाल ही में Italian hydro hydro electric project, देखिए जितने भी हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट्स होते हैं ना, ये बड़े कंट्रोवर्सी में होते हैं। कंट्रोवर्सी में इसीलिए होते हैं क्योंकि नदियों को किसी ना किसी तरीके से उन पे डैम बना के या फिर उनका रूट चेंज करके इस तरीके से यूटिलाइज किया जाता है कि वहां का आसपास का जो भी एनवायरनमेंट है, पर्यावरण है, उस पर बड़े नेगेटिव इंपैक्ट पड़ते हैं, ठीक है। हालांकि पानी से हम बिजली तो बना रहे हैं, हम अपने रिन्यूएबल रिसोर्सेज को तो इंक्रीज कर रहे हैं, बट आसपास के जो भी जीव जंतु हैं, जो भी जानवर आसपास रहते हैं, जो भी एनवायरनमेंट है उस एरिया का, उस पर बड़े नेगेटिव इम्पैक्ट्स पड़ते हैं। तो इसीलिए जितने भी एनवायरमेंटलिस्ट होते हैं वो ऐसे प्रोजेक्ट्स को हमेशा जो है अपोज करते हैं कि जी ये प्रोजेक्ट्स आप रुकवा दीजिए, ऐसे प्रोजेक्ट्स नहीं होने चाहिए। इटालियन भी इसीलिए न्यूज में है क्योंकि इसको जितने भी पर्यावरण के जो भी सपोर्ट में लोग खड़े होते हैं वो इस प्रोजेक्ट को बंद करने की कोशिश कर रहे हैं। आपको मुझे इसकी लोकेशन बतानी है। दीपांशु जी मुझे आपका आंसर मिल गया है, ठीक है, आपने <laughs> पांच चार पांच बार मुझे आंसर दे दिया है। चलिए चलिए चलिए, मैं नाम बेशक यहाँ पर हो सकता है मैं अनाउंस ना करूं, पर मैं देख रही हूँ कौन कौन जवाब दे रहा है ना।
चलिए रिया, आप दीपांशु की कॉपी क्यों कर रहे हो? <laughs> चलिए बताइए। हाँ जी, कौन सा स्टेट है? अल्पेश जी आप क्या लिख रहे हो? सॉरी मैं समझ नहीं पा रही हूँ। बट मैम ये रेजसी हो गया, सॉरी मैं समझ नहीं पा रही हूँ आप क्या यहाँ पर देख बता बता रहे हो। बिल्कुल यहाँ पर जो है अरुणाचल प्रदेश की मैं बात कर रही हूँ, अरुणाचल प्रदेश का ये मैप है, राइट। तो यहाँ पर अगर आप एकदम ईस्टर्न साइड में देखेंगे तो आपको इटालियन जो है ये प्रोजेक्ट यहाँ पर देखने को मिलेगा। <clears throat> ठीक है, चलिए उसके बाद आप यहाँ पर ये देख सकते हैं, तो जो फॉरेस्ट एडवाइजरी कमेटी है उन्होंने ये बोला है कि जी ये जो हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट आप बना रहे हैं ना, इसको एक बारी दोबारा रिव्यू करिए, क्योंकि ये जो है आसपास के एनवायरनमेंट को बहुत ज़्यादा हार्म पहुंचाने वाला है, तो या तो इसको रोक दीजिए या फिर एक बारी दोबारा से इसको रिव्यू करिए। ठीक है, ये दिबांग वैली जो अरुणाचल प्रदेश में है वहां पर बनाने की बात हो रही है। अगेन अगर आप पूरे इंडिया के मैप में इसको देखें तो अरुणाचल प्रदेश यहां पर पड़ता है। ठीक है, इतना तो पता होगा, I am sure. मैं इंडिया का मैप आपको काफी बार बता चुकी हूँ और हमारा देश है, हमें कहाँ कहाँ पर कौन कौन से स्टेट हैं उसका ज़रूर पता होना चाहिए। मुझे पता है स्कूल में अक्सर हम इस चीज़ में लापरवाही कर जाते हैं, मैपिंग नहीं पढ़ते हैं, बट अभी हम शायद इतने मैच्योर हो गए हैं कि हमें एटलीस्ट अपने देश के बारे में तो पता होना चाहिए। और I am sure आप जब बिगर पिक्चर देखते रहोगे आपको पूरी आपको पूरा पूरे वर्ल्ड के बारे में भी पता चल जाएगा, है ना। मैं आपको सिखा दूंगी, मैं आपको ज़बरदस्ती सिखा दूंगी। <laughs> चलिए अब बात करते हैं अगले सवाल की। बड़ा ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, E E Z. I am sure ये आपके लिए नया सवाल होगा और काफी कुछ जानने को मिलेगा आपको इससे। एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन्स कितने किलोमीटर या माइल्स में होता है? अब ये क्या होता है ये मैं आपको इसके बाद बताऊंगी, बट अभी मुझे आप एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन्स जो है कितने किलोमीटर तक है हमारे देश का वो मुझे बता दीजिए। अगर नहीं पता कोई बात नहीं, अगले एक मिनट में क्लियर हो जाएगा। अगर पता है तो फटाफट आंसर दीजिए। हाँ जी बताइए क्या इसका आंसर होगा, और सेशन को शेयर जरूर कर दीजिए आप एक बारी फटाफट। आज थोड़ा सा आ, मुझे आ, वो लग रहा है, डाउन लग रहा है, क्योंकि मुझे पता है थोड़ा सा हमारा जो ब्रेक हुआ है उसकी वजह से, बट कोई बात नहीं, हम दोबारा मिल रहे हैं और दोबारा सब कुछ स्टार्ट कर रहे हैं, तो एक बारी फटाफट आ जाइए सभी। आज तो बल्कि और ज़्यादा जोश से आपको आना चाहिए था क्योंकि हम इतने दिनों बाद मिल रहे हैं, नहीं? हाँ जी, आपने ग्रुप में मैसेज पिन कर दिया, किसने किया है मुझे बताइए। पिन कर दिया टेलीग्राम ग्रुप में मैसेज?
ओके <clears throat> जवाब दीजिए, इस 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 सवाल का जवाब दीजिए। चलो मैं दे देती हूँ। यहाँ पर जो है, यहाँ पर बात हो रही है 370 किलोमीटर की। 370 किलोमीटर यानी 200 नॉटिकल माइल्स के आसपास की। जी 200 nautical miles miles nautical miles या फिर 300 किलोमीटर की यहाँ पर ईईजेड की बात हो रही है। ठीक है, चलिए अब ये ईईजेड क्या होता है तो आपको इसके लिए ना ये देखना पड़ेगा। देखिए कोई भी देश होता है ना, ये वर्ल्ड मैप है, कोई भी देश होता है। Okay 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 Priyansh ji, मैं आपको ईईजेड और एसईजेड में डिफरेंस एक सेकंड में बताऊंगी, पहले ये देख लीजिए। ठीक है, आ, सबसे पहले ईईजेड एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन्स होते हैं, SEZ special economic zones होते हैं। डिफर, आ, आ, जो फुल फॉर्म है उसमें ये डिफरेंस है। बाकी इनके मतलब में क्या डिफरेंस है, एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन्स वो होते हैं, जैसे फॉर एग्जांपल ये है हमारा इंडिया, ठीक है, इंडिया के मान लो इतने किलोमीटर में, मतलब इंडिया अगर ये है मान लो, ठीक है, ये इंडिया का नीचे वाला पोर्शन है, उसके कितने किलोमीटर तक पानी में सिर्फ इंडिया का हक है, ठीक है, उसके आसपास जितना भी पानी है उसमें आप मिनरल्स को एक्सट्रैक्ट कर सकते हो, हमारा खुद का हक है उस पानी में, ठीक है, या फिर उसकी हवाई पट्टी में, मतलब इतने किलोमीटर तक ऊपर वाले एरिया में कोई भी जो है आ, किस देश का जहाज, किस देश का एरोप्लेन आएगा नहीं आएगा वो हम डिसाइड कर सकते हैं, या फिर कितने किलोमीटर में हम डिसाइड कर सकते हैं कि जी इसमें जो है कौन सा देश अंदर आ सकता है नहीं आ सकता है। और ये हमारा खुद का, आप ये लगा लो कि हमारी खुद का इसमें जो है हक होता है, हम इतने किलोमीटर के पानी में जाके किसी से हमें पूछने की जरूरत नहीं है। बट अगर हम इससे बाहर गए तो हमें जो है इंटरनेशनल या फिर पूरे एक वर्ल्ड लेवल पर पूछ के जाना पड़ेगा, ठीक है, तो परमिशन लगेगी। बट अगर ये इतने इतने पोर्शन में हम जा रहे हैं जो हमारा अलाउड है, जो कि कितना है 370 किलोमीटर तक हम जा सकते हैं क्योंकि वो हमारा पानी है। ऐसे ही सबके कंट्रीज के आसपास के एरियाज में जो है उनका खुद का एक पानी आता है जहां पर उनको किसी से परमिशन लेने की जरूरत नहीं है कुछ भी काम करने के लिए वहां पर। अगर उससे बाहर गए, मैं एक और मैप दिखा देती हूँ आपको, थोड़ी बेटर क्लैरिटी हो जाएगी। मान लो देखिए जितना ये होता है ना, सबसे पहले तो 12 जो नॉटिकल माइल्स हैं वहां तक जो पानी होता है उसको हम टेरिटोरियल वाटर्स कहते हैं। अगर हम 200 नॉटिकल माइल्स यानी 370 किलोमीटर नॉटिकल माइल्स को अगर हम किलोमीटर में चेंज करें तो 200 नॉटिकल माइल्स होता है 370 किलोमीटर के आसपास, ठीक है। तो 370 किलोमीटर तक हमारा पानी होता है जिसको हम एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन कहते हैं। अगर हम इससे बाहर चले गए, इस 370 किलोमीटर से ज्यादा चले गए, उसको हम हाई सीज कहते हैं। और हाई सीज में हमें इंटरनेशनल लेवल पे जो बॉडीज बैठी हुई हैं उस बॉडी का नाम है यूएन क्लॉज। मैं आपको इसके बारे में भी बता देती हूँ। यूएन क्लॉज जो यहाँ पर भी लिखा हुआ था, यानी United Nation Convention on Law of Sea. हमें इस बॉडी से पूछना पड़ता है कि जी हम क्या यहाँ पर जाकर क्या हम मच्छी पकड़ सकते हैं, क्या हम यहाँ पर जाकर मिनरल एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं। अगर इसने परमिशन दी तो ही हम जा सकते हैं, वरना हम नहीं जा सकते। तो ये कॉन्सेप्ट आपको समझ आया कि एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन्स का क्या कॉन्सेप्ट है, राइट।
अब किसी ने मुझसे पूछा था special economic zones. Special economic zones वो वाले एरियाज होते हैं जहां पर मान लो <clears throat> आपकी कोई मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है, ठीक है, हर एक कंपनी के लिए कोई ना कोई सरकार एक रूल बना के रखती है, ठीक, और मैन्युफैक्चरिंग कंपनी का सबसे ज्यादा, सबसे जो बड़ा काम होता है वो क्या होता है, अपने देशवासियों की जो भी नीड है उसको पूरा करना और ज्यादा से ज्यादा सामान बनाना ताकि हम बाहर विदेशों में एक्सपोर्ट भी कर पाए, राइट। अब कुछ ऐसे एरियाज होते हैं, कुछ ऐसे जगहों पर कंपनीज होती हैं जिन पर बाकी देश से अलग, बाकी देश से अलग रूल्स एंड रेगुलेशंस लगते हैं। मतलब बाकी देश में अगर बहुत ज़्यादा कड़े रूल्स हैं तो स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स में इतने कड़े रूल्स नहीं होते हैं, मतलब थोड़े से लाइट रूल्स होते हैं, थोड़े से हल्के रूल्स होते हैं। वो किस क्यों होते हैं? ताकि हमारी सरकार ये चाहती है कि इन जगहों पर हम थोड़े कम रूल्स रखें ताकि लोग आसानी से बाहर के देशों में अपना सामान जो हम बना रहे हैं वो हम बेच सकें, राइट। उनको हम कहते हैं स्पेशल इकोनॉमिक जोन, जहां पर नॉर्मल रूल से थोड़े हल्के, थोड़े कम सख्त रूल्स होते हैं। ठीक है जी, I hope अब आपको समझ आ गया होगा। प्रियांश, शायद आपने मुझसे ये डाउट पूछा था, क्लियर हो गया आपको डाउट? ईईजेड और एसईजेड में क्या डिफरेंस होता है? ईईजेड हम जब पानी की बात करते हैं, ठीक है, कि कितने किलोमीटर्स तक हमारा पानी है वगैरह वगैरह। एसईजेड हम इकोनॉमी की बात कर रहे हैं, ठीक है, हम अपनी मैन्युफैक्चरिंग कंपनी की बात कर रहे हैं, हम रूल्स की बात कर रहे हैं जो उन कंपनीज पर लगते हैं जो सख्त इतने नहीं हैं बाकी और रूल से। प्रियांश, I hope आपको क्लियर हो गया होगा। अगर हो गया हो तो आप मुझे लिखकर बता दीजिए, अगर अभी भी कोई डाउट है तो आप पूछ लीजिएगा। <clears throat> हाँ जी, चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले सवाल की तरफ। Which is true regarding INS Vagir. INS Vagir हाल ही में जो है न्यूज में था। ओके प्रियांश जी, इसके रिगार्डिंग आपको मुझे बताना है कौन सी स्टेटमेंट सही है, फटाफट बताइए। फिर आज जो है एंड में हम एक बड़ी इंपॉर्टेंट स्कीम लेंगे, एक बड़ा ही इंपॉर्टेंट टॉपिक लेंगे। I hope आपने मेरा बर्निंग इशू देख लिया हो, नहीं देखा हो तो आप देख लीजिए, और नहीं देखा है तो उसका थोड़ा सा क्रक्स ना मैं यहाँ भी दूंगी। और आज का बड़ा ही इंपॉर्टेंट हमारा टॉपिक ऑफ the day रहने वाला है, जहां पर हम बैंकिंग रिफॉर्म्स के बारे में पढ़ेंगे। आपको याद है जब मैंने टेन डेज की स्ट्रैटेजी आपको बताई थी, स्पेशली सिडबी वाले बच्चों को, तब मैंने आपको एक लिस्ट प्रोवाइड करी थी जहां पर मैंने आपको बताया था कि आरबीआई का जो ये सिलेबस है ना, इसमें बहुत सारे अच्छे अच्छे एसेज पूछे गए हैं। इन एसेज को जरूर प्रिपेयर करना, और मैं एक एक करके आपको the bigger picture में भी इन एसेज को करवा दूंगी, है ना। उसमें बैंकिंग रिफॉर्म्स भी था। तो ये जितने भी बैंक वाले बच्चे हैं ना, बैंक वाले स्टूडेंट्स हैं, सबके लिए डिस्क्रिप्टिव में बैंकिंग रिफॉर्म्स बड़ा इंपॉर्टेंट है। आज का डिस्क्रिप्टिव, आज का डिस्क्रिप्टिव उसी चीज पर है, राइट। <clears throat> Okay okay Deepanshu ji, okay, हाँ हाँ, आपका आपका मैगजीन एक्चुअली कोई ऐसी मैगजीन ना है नहीं, कोई ऐसी शॉर्ट शॉर्ट मैगजीन होती नहीं है। प्रॉब्लम ये है कि uh, कोई ऐसी एक मैगजीन हो जो मैं आपको फटाफट बता दूं कि हाँ आप ये पढ़ लो। आप बस न्यूज़पेपर रेफर करो, वही काफ़ी है। आप पीआई भी देख सकते हो, है ना, वही काफ़ी है जी। मिल गए, मिल गए, मुझे सबके आंसर मिल गए। आ, ये आप मुझसे एक बारी उसमें पूछिए टेलीग्राम में, विराट जी मेरे को टैग करके पूछेगा, ठीक है। चलिए, हाँ जी। सो, यहाँ पर जितने भी बिल्कुल जितने आपने बिल्कुल ई सभी ने आंसर दिया है, सारे ही स्टेटमेंट्स यहाँ पर सही हैं। हम यहाँ पर देख लेते हैं, इंडियन नेवी ने हाल ही में कमीशन करा है पांचवा डीजल इलेक्ट्रिक जो है ये कलवरी क्लास वगीर, ठीक है, ये डीजल है, डीजल से ये चलता है, फिफ्थ नंबर का है, ये आपको याद रखना है। प्रोजेक्ट 75 के अंडर आता है, आपको सभी को पता होगा प्रोजेक्ट 75 के बारे में, राइट। तो अच्छा, ये जो है बड़ी ही बहुत सारे इसमें फीचर्स हैं, राइट। <clears throat> तो ये आपको ये जो सारे जो फीचर्स लिखे हुए हैं ये सारे ही सही हैं। अगर आपको इंग्लिश में पढ़ना है इस पनडुब्बी के बारे में, आप यहाँ पर इसको पढ़ सकते हैं, राइट। चलिए अब बात करते हैं what does green back recently seen in news related to. Green back करके ना कुछ हाल ही में बड़ा ही न्यूज में है, ये किस चीज से रिलेटेड है बताइए। दीपिका जी, कोऑपरेटिव बैंक के लिए क्या शेयर करूं, मुझे समझ नहीं आया क्या शेयर करवाना है कोऑपरेटिव बैंक के लिए। हाँ जी, ग्रीन बैक किस चीज से रिलेटेड है? करेंसी से रिलेटेड है, एनवायरनमेंट से रिलेटेड है, ओशन से रिलेटेड है। अच्छा, मैं आपको एक हिंट दे देती हूँ, ग्रीन बैक जो है वो United States of America, America से रिलेटेड है। अब अमेरिका से किस चीज से रिलेटेड हो सकता है ये आप जरा सोचो। अमेरिका का और इंडिया का, अमेरिका को हम आजकल एक ही कॉन्टेक्स्ट में पढ़ रहे हैं, वो है कि जी वहां पर जो है वहां पर जो है इन्फ्लेशन ज़्यादा हो गया है, जिसको कंट्रोल करने के लिए उस वहाँ की जो सरकार है उसने अपना इंटरेस्ट रेट बढ़ा दिया है। और क्योंकि वहाँ पर अब ज़्यादा इंटरेस्ट मिल रहा है तो एफपीआई के जो लोग हैं जो यहाँ पर इन्वेस्ट कर रहे हैं वो अपना सारा पैसा निकाल कर इंडिया से उन्होंने सारा पैसा निकाल कर यूएस में डाल दिया है, क्योंकि वहाँ पर उनको ज़्यादा ब्याज मिल रहा है अपने पैसे पर, ज़्यादा इंटरेस्ट मिल रहा है अपने पैसे पर, ठीक है। Very good everyone, exactly, brilliant, बहुत बढ़िया। तो यहाँ पर ये करेंसी से रिलेटेड है, उनकी एक हरे कलर की जो भी करेंसी है उसको हम ग्रीन बैक कहते हैं। ये काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में है तो ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है जी। तो ये आप यहाँ पर देख सकते हैं यूएस डॉलर्स का, आप यहाँ पर ये देख सकते हैं इसका पिक्चर, ये ग्रीन बैक और एक डी डॉलराइजेशन करके भी शब्द बहुत ज़्यादा न्यूज़ में है, उसका भी मैंने the bigger picture में आपको समझा दिया है डी डॉलराइजेशन क्या है, कि हम जो है अब डॉलर को कम से कम यूज़ करने की प्लान कर रहे हैं ताकि हमारी निर्भरता डॉलर पर कम हो जाए। और 2023 में ऐसी उम्मीद जताई जा रही है कि बहुत सारी अप्स एंड डाउन्स होने वाले हैं, तो अपने घर में ही या फिर अपने देश में ही अगर स्थिरता हो, अगर हम किसी पर निर्भर ना रहें, उससे बेहतर कुछ भी नहीं है। और शायद इसीलिए ही हमारे आरबीआई ने, देखो आप कनेक्ट कर पा रहे हो चीज़ों को कि हम डी डॉलराइजेशन कर रहे हैं, हम डॉलर पर अपनी निर्भरता कम कर रहे हैं, हम अलग-अलग देशों के साथ अग्रीमेंट साइन कर रहे हैं कि जी अब आप हमारे साथ डॉलर में ट्रेड ना करके हमारे खुद की करेंसी में ट्रेड करो, मतलब रुपी में ट्रेड करो। और 35 से ज्यादा ऐसे देश हैं जिन्होंने हाँ भी बोल दी है, बहुत अच्छा है। और इसीलिए इसी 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 को पूरा करने के लिए आरबीआई ने डिजिटल रुपी, सीबीडीसी, याद है आपको, central bank digital currency, e rupee जिसको हम बोल रहे हैं, जिसपे मैंने बर्निंग इशू अपना ले लिया है, इसी चीज को शायद जो है अपनी खुद की देश की जो है एक डिजिटल करेंसी बनाने के लिए आरबीआई ने ई रूपी भी लॉन्च कर दिया है। दिसंबर से होलसेल के लिए भी ये यूज हो गया, पहले नवंबर में रिटेल में था, है ना, तो आपको ये भी पता होगा। तो आप कनेक्ट कर पा रहे हो कि जो एक एक छोटे छोटे हम स्टेप ले रहे हैं ये सिर्फ एक ही मकसद को पूरा करने के लिए लिए जा रहे हैं, ये आपको समझ आ रहा है जी? हाँ जी। <clears throat> तो अलग-अलग स्टेप्स जो हम लेते हैं वो एक्चुअली हम एक ही मकसद को पूरा करने के लिए लेते हैं। चलिए अब आ, आगे बढ़ने से पहले आगे बहुत सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं, ठीक है। अगेन मैं एक बार रिक्वेस्ट करूंगी, क्योंकि अभी हमारा scheme of the day, topic of the day, सारी चीजें शुरू होने वाली हैं थोड़ी ही देर में, तो सेशन को लाइक और शेयर फटाफट कर दीजिए। सारे स्टूडेंट्स यहाँ पर आ जाएं एक बारी, क्योंकि अभी लेक्चर का सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट शुरू होने वाला है। और वो शुरू होने से पहले मैं आज का आज का क्या लेना चाहती हूँ, आज का मैं कमेंट ऑफ the day लेना चाहती हूँ। जिनको नहीं पता मैं बता दूं, मैं हमेशा यहाँ पर एक ऑफलाइन कमेंट में से एक कमेंट चूज करती हूँ, जो भी स्टूडेंट का सबसे अच्छा कमेंट मुझे लगता है या फिर सजेशन लगता है। अगर आपका कोई सजेशन हो तो वो आप लिख सकते हैं, या फिर आपका कोई भी कमेंट हो आप वो लिख सकते हैं। मैं यहाँ पर उस बच्चे का नाम, उस स्टूडेंट का नाम यहाँ पर डिस्कस करती हूँ, सबके सामने अप्रिशिएट करती हूँ। तो चलिए नाम ले लेते हैं उस स्टूडेंट का। यहाँ पर मैं आज दो स्टूडेंट्स की बात करने वाली हूँ, सनाया दत्त और प्रिया मेहरा। अगर आप दोनों यहाँ पर हैं तो मुझे हाय बोलिए, सनाया दत्त और प्रिया मेहरा, क्या आप दोनों यहाँ पर हैं? चलिए बहुत बहुत मुबारक, कंग्रेचुलेशंस आप दोनों को। आप दोनों ने मुझे बहुत ही अच्छा मैसेज करा है यहाँ पर। Ma'am, before this session I didn't have much clarity on the concept of repo rate and reverse repo rate. मैंने उस दिन आपको बहुत ही बहुत ही आसान शब्दों में रेपो रेट और रिवर्स रेपो रेट समझाया था, उसी पे इन्होंने मुझे ये बताया है, उन्हीं पे उसी पे उन्होंने मुझे ये वंडरफुल सेशन और ये सब बोला है। Thank you so much आपके इतने खूबसूरत कमेंट के लिए, ठीक है। और प्रिया मेहरा ने भी बहुत अच्छा यहाँ पर मुझे बोला है कि <clears throat> ओके, प्रिया मेहरा ने एक सजेशन दिया है। मैंने उस दिन, मुझे याद है, मैंने एजुकेशन और इंडस्ट्री के बारे में बोला था कि हमें दो रेवोल्यूशन की ज़रूरत है, एजुकेशन रेवोल्यूशन और इंडस्ट्री का रेवोल्यूशन। उन्होंने एम्प्लॉयमेंट रेवोल्यूशन एक और बोला है। आपने भी एक्चुअली इंडस्ट्री रेवोल्यूशन का मतलब यही है कि एम्प्लॉयमेंट ज़्यादा से ज़्यादा मिले, है ना। बट मैं आपका पॉइंट समझ गई हूँ। Thank you so much आप अपने इतने सुंदर शब्दों के लिए। और जितने भी यहाँ पर स्टूडेंट्स हैं, आपको आज का सेशन या फिर जो भी सजेशंस आपके हो, जैसा भी आपको लेक्चर लगे, आप ज़रूर मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइएगा। मैं आपके सजेशंस और आपके कमेंट ज़रूर यहाँ पर डिस्कस करूंगी। और शायद अभी हमारे साथ यहाँ पर सनाया दत्त और प्रिया मेहरा नहीं है, बट I am sure अगर आप मेरा रिकॉर्डेड सेशन देखें तो मुझे हाई ज़रूर बोलेगा, ठीक है, मैं आपके कमेंट्स देखूंगी। चलिए अब वापस आते हैं। आज का हम शुरू, आज हम पढ़ते हैं उद्यमी मित्रा। उद्यमी मित्रा पोर्टल भी है, right? Okay okay Ravindra ji, Udyami Mitra portal भी है और मतलब सेम ही है, उद्यमी मित्रा स्कीम हो या उद्यमी मित्रा पोर्टल हो, वो काम एक ही करते हैं। वो क्या काम करते हैं ये हम फटाफट देख लेते हैं, किस चीज से रिलेटेड है। अगेन ये है जी एमएसएमई से रिलेटेड। और जब एमएसएमई की बात आती है, एमएसएमई सबसे इंपॉर्टेंट सेक्टर है आज के तारीख में। 45% से ज्यादा लोगों को, 45% से ज्यादा लोगों को रोजगार हमारे देश में एमएसएमई सेक्टर देता है। बहुत ज़्यादा हमारा जीडीपी का जो फॉर जीडीपी जो है वो एमएसएमई से आती है। तो एमएसएमई बड़ा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। हमारे यहाँ आसपास जितने भी लोग हैं कोई ना कोई ज़रूर एमएसएमई सेक्टर में काम करता होगा। एमएसएमई का मतलब क्या है, किस तरीके से हम एमएसएमई को डिस्टिंग्विश करते हैं, ये भी मैं आपको ऑलरेडी बता चुकी हूँ, तो आप ज़रूर हाँ जी, अब मैं ज़रूर आऊँगी, अब मैं ज़रूर आऊँगी, बिल्कुल मैं ज़रूर आऊँगी, है ना। अब हम कोई ऑफ नहीं लेंगे। कल कल तो खैर हमारा रिपब्लिक डे है, बाकी अब तो जो नॉर्मल ऑफ है वही है, बाकी अब मैं ऑफ नहीं लेने वाली हूँ, ठीक है। चलिए, तो ये 2020 को लॉन्च हुआ था। ये एक ऑनलाइन सिस्टम है जहां पर हम एमएसएमई के लिए जो है रजिस्टर कर सकते हैं, ठीक है जी। और ये इसके साथ साथ हमारा central board central board of direct taxes CBDT और जीएसटीएन यानी गुड्स एंड सर्विसेज टैक्स जो नेटवर्क है उस चीज से भी रिलेटेड, उस चीज से भी लिंक्ड है, उस चीज से भी लिंक्ड है, ठीक है। कल आ, कल मैं आपको बताती हूँ, कल जो है शाम को एक्चुअली जी जी कल आपको मेरे दो लेक्चर्स मिलेंगे। <clears throat> मैं आपको अभी अभी बताना चाहती हूँ, कल आपको मेरे दो लेक्चर्स मिलेंगे, दोनों ही सुबह के टाइम में मिल जाएंगे। The bigger picture नहीं होगा, बट सुबह के टाइम में आपको एक बड़ा इंपॉर्टेंट लेक्चर कल मिलेगा कि रिपब्लिक क्या होता है। हम कल रिपब्लिक डे सेलिब्रेट करने वाले हैं, बट I am sure बहुत सारे बच्चों को रिपब्लिक का मतलब नहीं पता और ये एक्चुअली हम क्यों सेलिब्रेट करते हैं उस चीज़ पे मैं एक बड़ा अच्छा सेशन प्लान कर रही हूँ, वो आपको कल मिलेगा। तो आप सभी के लिए ये बहुत ज़्यादा इंफॉर्मेटिव होगा, तो उसको आप ज़रूर देखिएगा। दूसरा, अगर आपको ना मिले तो मैं आपको टेलीग्राम में शेयर कर दूंगी, ठीक है। तो टेलीग्राम ज़रूर चेक करते रहा करो, दिन में एक दो बार ज़रूर चेक किया करो टेलीग्राम, है ना। और दूसरा जो है एक बड़ा ही इंपॉर्टेंट बजट, बजट पर मैं एक बर्निंग इशू कल का लेकर आ रही हूँ। बजट में जो भी बदलाव हम उम्मीद कर रहे हैं और बजट की क्या हिस्ट्री है, बजट का क्या मतलब है, बजट कहाँ से आया, जितना भी स्टैटिक पार्ट है और अब जो 2023 जो फेब में जो भी आने वाला है उसमें हम क्या क्या चीज़ें उम्मीद कर सकते हैं, आपके एग्जाम के लिए बहुत बहुत ज़रूरी है वो एक, ये दोनों लेक्चर्स आपको कल मिलेंगे, ठीक है। इसके अलावा चीज़ें नहीं मिलेंगी, बट ये दोनों दो लेक्चर्स आपको ज़रूर मिलेंगे, तो आप इन दोनों को ज़रूर देखिएगा। मैं भी आपको टेलीग्राम में लिंक शेयर कर दूंगी, ठीक है जी। चलिए अब बात कर लेते हैं कुछ और चीज़ों की। हाँ जी, तो ये ऑनलाइन है और ये ईज़ ऑफ डूइंग बिजनेस को भी बढ़ाएगा। ईज़ ऑफ डूइंग बिजनेस क्या होता है कि जी हम अपने देश में कितनी आसानी से एक बिजनेस को शुरू कर सकते हैं, कितने कम दिनों में एक बिजनेस को शुरू कर सकते हैं, ईज़ ऑफ डूइंग बिजनेस, ठीक है। ईज़ ऑफ डूइंग बिजनेस ये रिपोर्ट भी निकालता है, कौन निकालता है? वर्ल्ड बैंक निकालता है, राइट। चलिए अब इससे और क्या होगा, इससे बहुत सारे बेनिफिट्स हैं, इसके बहुत सारे बेनिफिट्स हैं। अगर आप, अगर आपकी, अगर आपका कोई भी काम, अगर आप एमएसएमई सेक्टर में फॉल करते हो और अगर आप इस पोर्टल पे रजिस्टर्ड हो तो एमएसएमई की जितनी भी सुविधाएं सरकार देती है वो सारी सुविधाएं आप तक पहुंच सकती है। तो इस पर, इस रज-, इस, इस पोर्टल पर रजिस्ट्री करना भी आपके लिए बड़ा ही इंपॉर्टेंट है। सबसे इंपॉर्टेंट आपके एग्जाम के लिए ये है कि आपको ये याद रखना है कि जी ये एमएसएमई सेक्टर से रिलेटेड है, ठीक है। क्वेश्चन कैसे आएगा, उद्यमी पोर्टल जो है वो किस चीज से रिलेटेड है, आपको कुछ भी ऑप्शन दे देगा, उसमें से एक एमएसएमई भी देगा, ठीक है। आपको एमएसएमई टिक करके आना है, राइट। चलिए अब बात कर लेते हैं हम टॉपिक ऑफ द डे की। टॉपिक ऑफ द डे में हम आज बड़ा ही एक इंपॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस करेंगे, AT1 bonds, additional tier 1 bonds. ये क्या होते हैं? देखिए हाल ही में क्या हुआ है, मैं आपको एक कहानी के तौर पर सुनाती हूँ। 2020 में क्या हुआ था, या फिर उससे भी पहले मैं एक, एक और कहानी सुनाती हूँ कि जब बैंक का ये होता है ना कि बैंकों को, बैंक एक बॉन्ड रिलीज करता है जिसको हम AT1 बॉन्ड्स बोलते हैं। बैंक वो बॉन्ड क्यों रिलीज करता है? अच्छा, बॉन्ड का क्या पर्पस होता है? बॉन्ड का ये पर्पस होता है कि बैंक बॉन्ड रिलीज कर देता है जब बैंक को पैसे चाहिए होते हैं, ठीक है। सरकार भी ऐसे करती है, जिसको हम गवर्नमेंट सिक्योरिटी बोलते हैं। बैंक, बैंकों के बॉन्ड्स को सिर्फ बॉन्ड बोलते हैं। तो जब भी बैंकों को बॉन्ड चाहिए होते हैं, पैसा चाहिए होता है, तो मार्केट में कॉमन इंसानों के लिए जो है वो बॉन्ड रिलीज कर देता है। कॉमन इंसान उस बॉन्ड को खरीदता है। क्यों खरीदता है? क्योंकि उस बॉन्ड पे बैंक जो है इंटरेस्ट देता है और उसके बदले जो भी कॉमन इंसान है, मैं, आप, कोई भी, कोई इंडस्ट्री, कोई फैक्ट्री, कोई भी खरीद सकता है बॉन्ड, उसके बदले में बैंकों को पैसा दे देती है, ठीक है। समझ आया? तो हमारे पास क्या हो गया, वो बॉन्ड हो गया जिसपे हमें इंटरेस्ट मिल रहा है हर साल, और बैंकों के पास पैसा चला गया, जो भी बैंकों को पैसा चाहिए, ठीक है। दोनों की कंडीशंस फुलफिल हो गई। अब सवाल ये उठता है कि AT1 बॉन्ड्स ऐसे अलग से बॉन्ड्स क्यों हैं? नॉर्मल बॉन्ड से AT1 बॉन्ड्स अलग कैसे होते हैं? देखिए नॉर्मल बॉन्ड में क्या होता है कि जब बॉन्ड मैच्योर हो जाता है ना, बॉन्ड की जब मैच्योरिटी पीरियड पूरी हो जाती है, तो उस बॉन्ड पे आपका जो मूलधन, जो आपका प्रिंसिपल होता है और आपका ब्याज जो होता है, वो दोनों आपको वापस कर दिए जाते हैं, ठीक है। मान लो आपने सौ रुपए है, सौ रुपए सेकंड मैं शायद पेन चेंज कर लेती हूँ। हाँ जी, आपका जो है मान लो सौ रुपए में आपने वो बॉन्ड खरीदा था जिसपे आपको दस परसेंट का ब्याज वहां पर मिल रहा है, यानी दस रुपए मिल रहे हैं, तो आपको जो है एक सौ दस रुपए मिल जाते थे, राइट। ये होता था नॉर्मल बॉन्ड में, ठीक है। मतलब सौ रुपए आपने लगाए, एक सौ दस आपको मिल गए, आपका हो गया फायदा, राइट। अब एटी वन बॉन्ड्स में क्या होता है, यहां पर आपको ये जो आपका प्रिंसिपल है ना वो नहीं मिलता, आपको सिर्फ ब्याज ब्याज मिलता है। अब आप पूछोगे कि अगर सिर्फ ब्याज ब्याज मिल रहा है, मतलब सिर्फ दस रुपए मिल रहे हैं, मतलब सौ रुपए लगा दिए और सिर्फ दस रुपए मिल रहे हैं, तो इसका क्या फायदा हुआ? ऐसा कौन पागल है जो इन बॉन्ड्स को खरीदेगा, है ना। तो खरीदते हैं लोग। क्यों खरीदते हैं मैं बताती हूँ। एक तो सबसे बड़ा रीजन ये है कि यहाँ पर क्या है, बहुत सारी कंपनियां इन कंपनीज इन बॉन्ड्स को खरीदती हैं। देखिए कंपनी, एक इंसान तो शायद हो सकता है कि कुछ साल तक जिए, कंपनीज तो सालों साल चल सकती हैं, ठीक है, तो उनका ब्याज जो है वो आता रहता है सालों साल सालों साल, ठीक है। दूसरा, दूसरा फायदा क्या होता है, दूसरा फायदा ये होता है कि इन पे जो इंटरेस्ट मिलता है ना वो नॉर्मल इंटरेस्ट से ज्यादा होता है, पर यहाँ पर रिस्क भी ज्यादा होता है। रिस्क कैसे ज्यादा होता है, येस बैंक के केस में जो वो रिस्क था वो साबित हो गया। कैसे साबित हो गया, येस बैंक के पास पैसा हो गया खत्म, तो जितने भी लोगों ने 81 बॉन्ड्स में इन्वेस्ट करा हुआ था, येस बैंक उनके पैसे ही वापस नहीं दे पाया। 8000 करोड़ का जो है 81 बॉन्ड्स में पैसा डूब गया येस बैंक का। बट 81 बॉन्ड्स जो है कोई भी बैंक निकालता ही इसीलिए है कि अगर कोई भी नुकसान हो तो 81 बॉन्ड्स का जो पैसा है वो ग्राहकों को देना ना पड़े। ये 81 बॉन्ड्स के टर्म्स एंड कंडीशंस में लिखा होता है, बट फिर भी लोग इनको खरीदते हैं, ठीक है। मतलब बैंक पहले ही बता देता है कि अगर आपका पैसा डूबा तो हम वापस नहीं देंगे, बट फिर भी लोग इनको खरीदते हैं। क्यों खरीदते हैं? क्योंकि ब्याज ज्यादा मिलता है। लोगों को ये लगता है कि जरूरी थोड़े ना इतना बड़ा बैंक है, डूबने के तो बहुत ही कम चांसेस है, बट देखो इंटरेस्ट कितना ज्यादा मिल रहा है, तो उस लालच में लोग जो है खरीद लेते हैं कि हायर जो है इंटरेस्ट हमें मिलेगा, बट रिस्क भी बड़ा हाई होता है। तो येस बैंक के पास हो गया पैसा खत्म। येस बैंक ने बोला कि मैं तो, मैंने तो पहले ही बोला था कि जरूरी नहीं है, गारंटी नहीं है कि मैं तुम्हें जो है पैसा वापस दूंगा, तो अब ना तो मैं तुम्हें तुम्हारा प्रिंसिपल अमाउंट दे रहा, ना मैं तुम्हें तुम्हारा इंटरेस्ट दे रहा, क्योंकि हमारे पास पैसे हो गए हैं खत्म। ये थी 2020 की कहानी। अब जो है बॉम्बे हाई कोर्ट ने ये बोला है, बॉम्बे हाई कोर्ट ने जी <clears throat> हाँ जी, बॉम्बे हाई कोर्ट ने अभी ये बोला है, बिल्कुल बिल्कुल, अगर, अगर आप शेयर मार्केट थोड़ा बहुत देखते हो तो आपने कल परसों में देखा होगा येस बैंक के शेयर जो हैं वो बहुत तेजी से नीचे गिर गए, गिर गए, क्योंकि, क्योंकि दो दिन में ही येस बैंक के शेयर्स एकदम नीचे आ गए, क्योंकि बॉम्बे हाई कोर्ट ने येस बैंक को ये बोल दिया है कि तुमने जो है ये 81 बॉन्ड्स जो मार्केट में लोगों को दिए हैं ये फ्रॉड तरीके से दिए हैं, तुमने लोगों को बताया ही नहीं कि ये 81 में हम तुम्हारा पैसा डाल रहे हैं, तुमने लोगों को ये बताया है कि हम तो ये पैसा जो तुम दे रहे हो हम आपकी एफडी में ये पैसा डाल रहे हैं, फिक्स डिपॉजिट में हम ये पैसा डाल रहे हैं, 81 बॉन्ड्स में नहीं डाल रहे हैं, तो तुमने लोगों के साथ धोखेबाजी करके उनसे पैसा लिया है और अब तुम उनका पैसा नहीं दे रहे हो, तो अब जो है तुम्हें ये आठ हज़ार करोड़ रुपए लोगों को वापस करना पड़ेगा। अब येस बैंक के पास इतना पैसा है ही नहीं, इसलिए उसके शेयर्स भी बहुत तेजी से पिछले एक दो दिन में ही एकदम नीचे गिर गए हैं। अब येस बैंक ने जो है वो सुप्रीम कोर्ट में अप्लाई कर दिया है, हाई कोर्ट का डिसीजन आ गया है बॉम्बे हाई कोर्ट का। अब येस बैंक ने सुप्रीम कोर्ट में जो है ये प्ली दायर कर दी है। अब देख, देखते हैं क्या होता है, बट अभी जो है अभी अभी तो यही आप बोल सकते हो यही अपडेट है। जो भी अपडेट आती है मैं आपको अपडेट करती रहूंगी, बट I hope आपको जो है ये पूरा 81 बॉन्ड्स का क्या मतलब है वगैरह वगैरह ये समझ आ गया होगा। अगर इसको आपको बहुत डिटेल में समझना है तो मैंने मॉर्निंग इशू आज का आपको करवाया है, मैं टेलीग्राम पे भी उसको अटैच कर दूंगी, उसको ज़रूर देखिएगा, आपके एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आप यहाँ पर देख सकते हैं ये जो होते हैं हाई रिस्क वाले होते हैं। हाई रिस्क वाले क्यों होते हैं? क्योंकि अगर बैंकों के पास पैसा नहीं है ना तो वो आप ज़रूरी नहीं है आपका जो है पैसा वो वापस करेंगे। ये बैंक साफ साफ पहले बोल देते हैं। हालांकि येस बैंक ने अगर सीधे तरीके से लिए होते, अगर एफडी में डालने, अगर मतलब लोगों को पागल बना के धोखा करके कि जी हम आपका पैसा एफडी में डाल रहे हैं, ये ना कहा होता तो शायद बॉम्बे हाई कोर्ट ये फैसला नहीं करता, बट उन्होंने गलत तरीके से लोगों से पैसे लिए हैं, इसीलिए बॉम्बे हाई कोर्ट का ये फैसला है। अब देखना होगा कि सुप्रीम कोर्ट क्या कहता है। ये हायर रिटर्न्स देते हैं तभी तो कोई खरीदता है इसको। मैंने आपको बताया इस पे प्रिंसिपल नहीं मिलता है, इस पे सिर्फ ब्याज ब्याज मिलता है, फिर भी लोग खरीदते हैं। क्यों? क्योंकि ब्याज ज्यादा मिलता है, राइट। <clears throat> चलिए, हाँ जी, तो आ, जी चलिए अब ये हो गया आज का टॉपिक ऑफ द डे। हाँ जी, बेसल नॉर्म, छाया जी आप मेरा बर्निंग इशू देखिए। बेसल एक जगह है स्विट्जरलैंड में, ठीक है। इसमें आ, किस तरीके से क्या होता है, क्यों बनाया गया है, मैंने बर्निंग इशू लिया है, मैं आपकी मैं टेलीग्राम पे शेयर कर दूंगी, आप वो जरूर देखिए। बेसल नॉर्म्स के बारे में मैंने बताया है, ठीक है। अगर मैं इसको अभी यहाँ पर पूरा समझाने लग गई तो हमारा आगे का टॉपिक हो नहीं पाएगा, और आगे का टॉपिक है हमारा बैंकिंग रिफॉर्म्स। आज जितने भी बच्चे यहाँ पर, जितने भी स्टूडेंट्स नए हैं, हाँ जी, जितने भी स्टूडेंट्स यहाँ पर नए हैं, देखिए लॉस लॉस में ही जाएगा येस बैंक का जो शेयर है, लॉस में ही जाएगा, क्योंकि आठ हज़ार करोड़ का जुर्माना उनको भरना है। जो भी सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन आए, बट हाई कोर्ट ने तो दिया है, तो लोगों ने अपना अपना जो है वो पैसा निकाल लिया है ना, जैसे ही लोग बाहर निकाल लेते हैं। दीपांशु जी, आपको टॉपिक ऑफ द डे में डिस्क्रिप्टिव में कोई इंटरेस्ट नहीं है, नहीं देखना आपको? बैंकिंग रिफॉर्म्स नहीं देखने आपको? <laughs> चलिए कोई बात नहीं। हाँ, तो यहाँ पर जितने भी नए स्टूडेंट्स हैं मैं बता दूं, एक पेस्टल हमारे पास एक पेस्टल अप्रोच होती है जिसके थ्रू मैं आपको ये बताना चाहती हूँ कि जब भी आप कोई डिस्क्रिप्टिव लिखते हो तो इन शब्दों को, इन अप्रोच को, इन एंगल्स को जरूर अपने आंसर में इंक्लूड किया करो। वो क्या अप्रोच होती है, पॉलिटिकल एंगल कोई है, इकोनॉमिक एंगल कोई है, सबसे जरूरी है हमारे एग्जाम्स के लिए, हमारे एग्जाम के लिए दो अप्रोच यहाँ पर सबसे जरूरी है, एक तो हमारी इकोनॉमिक, एक हमारा एनवायरमेंटल एनालिसिस, ठीक है। अगर इकोनॉमी पे ही कोई ऐसे आ जाता है तो इकोनॉमी का एंगल, पॉलिटिकल एंगल उससे क्या रिलेटेड है, ये सारी चीजें हमने इंक्लूड करनी होती हैं। टेक्नोलॉजिकल एंगल कोई है, ठीक है, मान लो क्रिप्टो पे कोई आ गया, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पे आ गया, अब तो चैट जीपीटी पे आ गया। अच्छा चैट जीपीटी से मुझे याद आया, okay okay Deepanshu ji, I am sorry, मुझे लगा कि आप जा रहे हो, मुझे बाय बोल रहे हो। चलिए, चैट जीपीटी से याद आया, हम एक आ, आ, बहुत अमेजिंग चीज़ करने वाले हैं आने वाले दिनों में। सो, एक बारी ये छब्बीस सत्ताईस हो जाए, उसके बाद इसी इसी मंथ में चैट जीपीटी से रिलेटेड मैं बड़ी ही इंटरेस्टिंग चीज़ें अपनी क्लास में लेने वाली हूँ। वो सेशंस बहुत इंटरेस्टिंग आपके लिए होने वाले हैं, उसका भी मैं पहले आपको सब कुछ बता दूंगी। बट चैट जीपीटी किस तरीके से आपके एग्जाम में हेल्प कर सकता है, आपके एग्जाम पेपर सॉल्व कर सकता है, यहाँ पर हम लाइव जो है उसके बारे में सारी चीज़ें परफॉर्म करके देखेंगे। बड़ा इंटरेस्टिंग सेशन होने वाला है। आ, मैं आपका ये स्कीम्स वाला एक बारी ख़त्म कर दूँ क्योंकि अट्ठाईस तारीख को बच्चों का पेपर है, तो स्कीम वाला एक बारी रैप अप कर दूँ, उसके बाद हम आ, जो है वो चैट जीपीटी वाली चीज़ें शुरू करेंगे, किस तरीके से आप अपने एग्जाम में हेल्प ले सकते हो चैट जीपीटी से। ओके, हाँ जी, चलिए, तो आज का मैंने आपको बताया बैंकिंग रिफॉर्म्स, बैंकिंग सेक्टर में। चलिए बैंकिंग रिफॉर्म्स, देखिए किसी भी चीज़ के कोई भी क्वेश्चन आता है ना जहां पर आपसे ये बोला जाए कि जी इस इस सेक्टर में हमें बदलाव की ज़रूरत है, रिफॉर्म्स की ज़रूरत है, तो उस सवाल का आपको आंसर जो है हमेशा इस चीज़ से शुरू करना होता है कि हमें इसमें बदलाव की ज़रूरत है क्योंकि ये सेक्टर वो इतना ज़रूरी है, बहुत ज़रूरी है। क्यों ज़रूरी है वो आपको डिफाइन करना होता है, है ना। जब आप एग्जामिनर को ये बताओगे कि जी इसमें बदलाव की ज़रूरत है क्योंकि जो है ये हमारे देश के लिए बड़ा ज़रूरी है, तो वो देश के लिए कितना ज़रूरी है वो आपको पहले बताना पड़ेगा, ठीक है। तो बैंकों के बारे में थोड़ा बहुत आपको बताना पड़ेगा कि जी क्या होते हैं बैंक वगैरह, क्या मेजर फंक्शन होते हैं, किस तरीके से लोग इन पर निर्भर रहते हैं वगैरह वगैरह, ठीक है। उनकी महत्वता, उनकी इंपॉर्टेंस आपको बतानी पड़ेगी। क्लियर? चलिए, तो जैसे सबसे जो प्राइमरी फंक्शन है वो यही है कि आपसे डिपॉजिट लेता है, आपको लोन वगैरह देता है, ये प्राइमरी फंक्शन है। सेकेंडरी फंक्शन बहुत सारे होते हैं, जैसे चेक कलेक्ट करना, ठीक है जी, उसके बाद आ, आपका हो गया periodic payment, transfer of funds, ये सारे कुछ होते हैं, बट आपको प्राइमरी फंक्शन याद रखने हैं। उसके बाद अगर आपको ये आता है कि कौन-कौन से तरीके के बैंक है, देखिए हमारे देश में बहुत अलग-अलग तरीके के बैंक हैं जो कि अलग-अलग तबके के लोगों को मदद करते हैं, जैसे नाबार्ड गांव के लोगों को हेल्प कर रहा है, रीजनल रूरल बैंक अगेन गांव के लोगों को हेल्प कर रहा है, कोऑपरेटिव बैंक्स जो होते हैं अर्बन कोऑपरेटिव बैंक हो गए, ठीक है, वो भी ऐसे लोगों को हेल्प कर रहे हैं। ज़्यादा क्या देके, ज़्यादा इंटरेस्ट देके, ज़्यादा उनके डिपॉजिट पे ब्याज मिलता है। नॉर्मल अगर एच डी एफ सी में अपना आप जमा करोगे पैसा तो कम इंटरेस्ट वो देंगे, कोऑपरेटिव बैंक में करोगे तो वो ज़्यादा इंटरेस्ट आपको देंगे आपकी जमा राशि पर, है ना। तो ये आप लिख सकते हैं कि जी हमारा एक तो सेंट्रल बैंक है आरबीआई, उसके बारे में भी अगर आपको एक दो पॉइंट पता है कि किस तरीके से हमारे देश के लिए वो ज़रूरी है, फॉरेक्स रिजर्व मेंटेन करता है, सारे बैंकों को संभालता है, ये सारी चीज़ें आप लिख सकते हैं, ठीक है। उसके बाद हमारे पास कमर्शियल बैंक होते हैं। कमर्शियल बैंक में हमारा जो है public sector bank, private bank और फॉरेन बैंक सारे आ जाते हैं। पब्लिक सेक्टर बैंक क्या होते हैं, जो सरकारी बैंक एसबीआई वगैरह हो गया। प्राइवेट बैंक क्या होते हैं, जो हमारे एचडीएफसी वगैरह, आईसीआईसीआई, येस बैंक सारे, राइट।
उसके बाद हमारे कोऑपरेटिव बैंक्स भी होते हैं, स्पेशलाइज्ड बैंक भी होते हैं, जैसे क्या, जैसे सिडबी हो गया, है ना, एमएसएमई सेक्टर के लिए हमने बना दिया, जैसे एग्जिम बैंक हो गया, अपना जो इंपोर्ट एक्सपोर्ट का सारा है वो हम एग्जिम बैंक देखता है, राइट। चलिए, सो ये जो है आपको ध्यान देना है। चलिए अब अब अगेन जो मैंने आपको बताया, अगर आपको आरबीआई के बारे में कुछ भी पता हो, आरबीआई के कोई पॉइंट्स आपको लिखने हो, आप वो लिखिए। सो बेसिकली आपको आंसर के फर्स्ट हाफ में ये बताना है कि बैंकिंग जो है वो बड़ा इंपॉर्टेंट है, इसीलिए हमें इसमें बदलाव की जरूरत है। वो बदलाव हम सेकेंड हाफ में देखेंगे, ठीक है। पेपर के फर्स्ट हाफ में ये कितना इंपॉर्टेंट है वो आपको लिखना है, सेकेंड हाफ में हम किस तरीके से इसमें बदलाव कर सकते हैं, क्या-क्या हम कमिटीज वगैरह ला सकते हैं, क्या-क्या हम लेकर आए हैं, कौन-कौन से हम एक्ट बना सकते हैं, उनमें क्या-क्या बदलाव कर सकते हैं, किस तरीके से हम जो है अपना एनपीए कम होने से बचा सकते हैं, किस तरीके से जो है निगरानी रख सकते हैं बैंकों के फ्रॉड वगैरह पर, वो हम नेक्स्ट पार्ट में देखेंगे। पहले इनका इंपॉर्टेंस हमें एग्जामिनर को समझाना है, उसको बताना है कि जी हमें पता है ये सारी चीजें, ठीक है। तो चलिए, ऑब्जेक्टिव ऑफ आरबीआई, ऑब्जेक्टिव अपना फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस को प्रमोट करना, इकोनॉमी को बढ़ावा देना, इकोनॉमिक ग्रोथ को बढ़ावा देना, राइट। हमारी मुद्रा, हमारी करेंसी की वैल्यू मेंटेन रहे, यानी डॉलर के मुकाबले हमारी मुद्रा, हमारी जो रुपी है वो बहुत ज़्यादा ना गिर जाए, उसकी वैल्यू बहुत ज़्यादा ना गिर जाए, ये काम होता है आरबीआई का, ठीक है। और शायद इसीलिए ही आरबीआई ने डिजिटल रुपी जैसे कदम उठाए हैं, और वैसे भी उठाता रहता है, कुछ ना कुछ करते ही रहता है। प्राइस स्टेबिलिटी को मुझे कौन बताएगा कि आरबीआई प्राइस स्टेबिलिटी को कैसे मेंटेन करता है? प्राइस स्टेबिलिटी को मेंटेन करता है मॉनेटरी पॉलिसी से। मैंने आपको बहुत बार बताया हुआ है, मॉनेटरी पॉलिसी में बहुत सारे टूल्स आते हैं, जैसे CRR, SLR, repo rate, reverse repo rate, open market operations, ठीक है, बैंक रेट, इन सबको मेंटेन करके जो है प्राइस इंश्योर करता है, राइट। तो आप ये इसके ओरिजिन के बारे में भी थोड़ा सा बता सकते हैं। उसके बाद हम बात करते हैं कि किस तरीके से हम रिफॉर्म्स इसमें ला सकते हैं। तो उसमें जितनी भी आपको कमिटीज के नाम पता है, देखिए जितने आप नाम डालेंगे, जितने आप कमिटीज के नाम लिखेंगे, जितने आप स्कीम्स के नाम लिखेंगे, उतना आपका जो वो है आंसर है वो ज़्यादा इंटरेस्टिंग होगा। तो नरसिम्हम कमेटी का नाम लिखिए, वर्मा कमेटी का नाम लिखिए, ठीक है, आप ये नाम लिख सकते हैं। बाकी ये पीडीएफ मैं आपको अटैच करवा दूंगी, मैं आपको टेलीग्राम पे भिजवा दूंगी, आप इसको रीड कर लीजिएगा, पॉइंट्स यहाँ से पढ़ लीजिएगा। मैं आपको सिर्फ जो है थोड़ा आइडिया दे देती हूँ कैसे आंसर लिखना होता है, राइट। फिर उसके बाद मिशन इंद्रधनुष भी चला था, जिसको बैंकिंग सेक्टर में रिफॉर्म, बैंकिंग सेक्टर में बहुत अच्छे बदलाव करने के लिए यूज किया गया था। उसके बाद NFRA, national financial reporting authority भी था, ठीक है, इसी चीज के लिए था सेम। उसके बाद insolvency bankruptcy code, very very important, 2016 में ये कोड आया था, बहुत इंपॉर्टेंट है। मैं एक काम करूंगी, ये इतना इंपॉर्टेंट है, मैं इसका ना नेक्स्ट सेशन में, नेक्स्ट बिगर पिक्चर में अलग से एक Session ले लूँगी, ठीक है। इंसॉल्वेंसी बैंक्रप्सी कोड थोड़ा इंपॉर्टेंट है तो मैं अलग से इसका एक छोटा सा पाँच मिनट का आपको बताऊंगी, राइट। उसके बाद डिजिटल पेमेंट का एंगल लिखिए। डिजिटल पेमेंट से कौन कौन सी कमिटीज इन्वॉल्व है, रतन वटाल कमेटी है, बड़ी इंपॉर्टेंट कमेटी है, उनका नाम लिखिए, ठीक है जी। किस तरीके से हमारे उसमें आया है, यूपीआई को आप मिस नहीं कर सकते जब आप डिजिटल पेमेंट की बात करते हो। यूपीआई को मेंशन करिए, एनपीसीआई को मेंशन करिए, रूपे को मेंशन करिए, भीम को मेंशन करिए, ठीक है, कि किस तरीके से हम डिजिटल पेमेंट का रेवोल्यूशन ला रहे हैं। इसी तरीके से हमें जो है और ज़्यादा रिफॉर्म्स की ज़रूरत है, ये आप लिख सकते हैं। बाकी यहाँ से आप पॉइंट्स ले सकते हैं, मैंने आपको सारे पॉइंट्स यहाँ पर अवेलेबल करवा दिए हैं। तो जाते जाते मैं सिर्फ आपको <clears throat> चलिए, तो जाते जाते मैं सिर्फ आपको एक दो बातें बोलना चाहती हूँ। सबसे पहले तो हैप्पी रिपब्लिक डे, गणतंत्र दिवस की बहुत बहुत शुभकामनाएं आप सभी को। तो आप सभी के लिए एक बहुत अच्छा मौका है कि जितने भी लोग 2023 के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, जितने भी महापैक्स हैं और लाइव बैचेस हैं, उन पे 77% का अभी डिस्काउंट चल रहा है। बट उसके लिए आपको Y674 code use करना पड़ेगा। 2023 में इससे बेहतर मौका आपको कोई नहीं मिलेगा जो है अपना एग्जाम क्रैक करने के लिए। या फिर अगर आपको बुक लेनी है जिसपे 22% फ्लैट ऑफ अभी चल रहा है, तो Y67 के पीछे एक छोटा सा S आपको ऐड करना है ये डिस्काउंट अवेल करने के लिए, ठीक है जी। बाकी अगर किसी भी बैंक, किसी भी पैक में आपको एनरोल करना है आप कर सकते हैं। आप मुझसे इन दोनों जो है पर भी जुड़िएगा, जितनी भी पीडीएफ्स वगैरह है यहीं पर मैं शेयर करती हूँ। ये मेरा टेलीग्राम ग्रुप है, वो मेरा इंस्टाग्राम हैंडल है, आप इन दोनों को ज्वाइन करिएगा। मैं आपको फटाफट बता देती हूँ कि किस तरीके से जो है आप, आप जो है किस तरीके से मुझे आ, ये जो मैंने आपको ऑफर दिया है उसको आप किस तरीके से बैंक महापैक को ज्वाइन कर सकते हैं। अगर किसी स्टूडेंट को ना आए तो प्लीज़ एक मिनट इसको ध्यान से देखिएगा। जब आप बैंक महापैक पर प्लस पर जाएंगे आपको ये डबल वैलिडिटी यहाँ पर दिखेगा। आपको तीनों स्टेजेस की यहाँ पर तैयारी करवाई जाती है, प्रीलिम्स, मेंस, इंटरव्यू। उसके साथ साथ आपको ई बुक, 6000 से ज़्यादा टेस्ट सीरीज, आपको रिकॉर्डेड सेशंस, मैं आपके current affairs लूंगी, उसकी मंथली पीडीएफ, ये सारी चीज़ें आपको प्रोवाइड करूंगी। और उसके साथ साथ ये सारे एग्जाम्स इसमें कवर हो रहे हैं। I am sure 2023 में आप जो है इनमें से बहुत सारे एग्जाम, बहुत सारे पेपर यहाँ पर लिखने वाले हो। उसके साथ साथ ये भी एग्जाम्स जो यहाँ पर कवर हो रहे हैं, मैं आपके current affairs लेने वाली हूँ। बड़ा ही इंटरेस्टिंग सेशन होने वाला है, तो आप इनको ज़रूर ज्वाइन करिएगा। ज्वाइन करने के लिए एक सिंपल सा स्टेप है, आपको सिर्फ जब आप बाय now पर क्लिक करेंगे आपको एक कोड टाइप करना है जो कि है वाई सिक्स सेवन फोर, ठीक है। मैं आपको दिखा देती हूँ Y six seven four, right. जब आप अप्लाई करेंगे इसको तो जो तीस हज़ार चार सौ निन्यानवे में आपको कोर्स था वो सिर्फ आपको सात हज़ार में पड़ेगा। और डबल वैलिडिटी ये ऑफर जो है ये सिर्फ आज के लिए अवेलेबल है, क्योंकि ये इंडिपेंडेंस डे का ऑफर है, सॉरी रिपब्लिक डे का ऑफर है, I am really sorry, Republic Day का ऑफर है, तो ये सिर्फ आज के लिए यानी सिर्फ 25 तारीख तक अवेलेबल है। तो आपके लिए थोड़ा सा समय रहता है इसको ज्वाइन करने के लिए। तो मैं आप सभी से यही उम्मीद करती हूँ कि आप थोड़ा सा जो है इस मौके का ज़रूर फ़ायदा उठाएंगे। 2023 में आने वाले हर एक एग्जाम को ये जो है केटर करने वाला है, तो इसको भूलिएगा मत। बड़ा ही बहुत ही बढ़िया अपॉर्चुनिटी है आपको रिपब्लिक डे के लिए, ठीक है। चलिए, तो वो दो सेशन जो मैंने कल डालने वाली हूँ वो ज़रूर देखिएगा। मेरे दोनों चैनल जो हैं टेलीग्राम और इंस्टाग्राम जो मैंने आपको बताया वो ज्वाइन कर लीजिएगा, क्योंकि पीडीएफ वगैरह सब कुछ मैं वहीं पर शेयर करती हूँ। आज के लिए इतना ही, थैंक यू सो मच। अब हम मिलते हैं आ, कल कुछ डालूंगी मैं, कल कुछ वीडियोस डालूंगी, बट द बिगर पिक्चर के लिए अब हम सत्ताईस को मिलते हैं। हैप्पी रिपब्लिक डे आप सभी को। चलिए, thank you, have a beautiful day ahead. चलिए चलिए, thank you, thank you, thank you, bye bye everyone. ध्यान रखिए आप सब अपना, बाय बाय।